सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो रोहित यूटूब चेनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दिजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा सेमसंग गिलेक्सी M42 के बाड़े में तो सेमसंग बहुत जल्द अपने M-series में अपने एक नया स्मार्टफोन लोंच करने वाला है और ये स्मार्टफोन है सेमसंग गिलेक्सी M42 ये सेमसंग का पहला M-series के स्मार्टफोन होगा जिसमें आप लोगों को 5G का सपोर्ट यहां पर मिलने वाला है तो ये काफी इंटरेस्टिंग रहेगा और डेफिनेटले 2021 में आप लोगों को पता है कि हर एक ब्रैंड मिड रेंज के अंदर अपने 5G स्मार्टफोन को लोंच करेगा तो सेमसंग भी कैसे पीछा रह सकता है आपको सेमसंग का M-series के स्मार्टफोन में अब 5G का सपोर्ट यहां पर देखने को मिलने वाला है तो सेमसंग गलेक्सी M42 के बारे में कुछ डिटेल्स यहां पर निकल के सामने आ रहा है और इसका कहना है कि जो सेमसंग का M-series का यह अफकमिंग M42 जो होगा यह आप लोग को 5G के साथ लोंच होते हुए दिखने वाला है अब इसके उपर एक कन्फूजन भी है कि यह कोई नया स्मार्टफोन आएगा यह जो सेमसंग के A-series के अंदर लोंच हुआ था सेमसंग के A42 उसी स्मार्टफोन का रिब्रेंडेड वर्सन यहां पर होगा क्योंकि कुछ रिपोर्ट का कहना है कि जो सेमसंग के लेक्सी M42 आएगा यह सेमसंग के A-series में जो लोंच हुआ था A42 उसी का रिब्रेंडेड यहां पर होने वाला है जिसमें आप लोंग को 6.6 इंचेस का HD प्लस डिएस्प्ले मिलता है 6000 मेंच का बेटरी मिलता है टाइप सी का चार्जर मिलता है 15 वाट का और 48 मेंगा उक्सील का केमरा देखने को मिलता है बता जारे कि Media Tech Diamond City के SOC आपर मिल जाए 720 के आसपास उमीदे हैं कि आप लोंग को मिल सकता है तो model number यह सब Bluetooth certification यह सब निकल के सामने आ रहा है मेरे ख्याल से आप लोंग को April या फिर में के मंत में Samsung के M-series के अंदर यह smartphone आपर देखने को मिलेगा तो इंट्रेस्टिंग है अब देखतें कि Samsung के और कितने smartphone में आप लोंग को 5G का support मिलता है क्योंकि अब M-series में तो 5G आना स्टार्ट होगा क्योंकि A-series में already 5G smartphone आना स्टार्ट हो चुका है चाहे आप A32 5G के को कहले जिए या फिर Samsung का A42 और अभी लोंच होगा Samsung का A52, A72 5G तो अब हरे company यहां तक कि नार्जो भी जो आया था नार्जो 30 Pro या आप लोंग को 17,000 रुपिस में 5G प्रोवाइट कर रहा है तो बागे competitor brand के लिए भी एक competition है कि वो कब अपने 5G smartphone को कम दम में launch करें क्योंकि Flexive 5G smartphone तो 2019 के last से ही आना स्टार्ट हो चुका था 2020 में आप लोंग को लगभग 25 या फिर 30,000 रुपिस में 5G smartphone मिलना स्टार्ट उल्रेडी हो ही गया था और आप 20,000 के अंदर भी आपको 5G smartphone यहाँ पर देखने को मिल रहा है चाहे आप Moto का कहे लिए चाहे आप MI का कहे लिजिए चाहे पर Realme के भी कुछ Realme का X7 जो 20,000 में है उसमें भी 5G का support मिल रहा है तो अब इस जो market है जो यह जो price category है आपको उनी category में Samsung, Oppo, Vivo इन सब smart phones को यहाँ पर आना है क्योंकि Samsung, Oppo, Vivo यह तीनी ऐसे company जो आपको online, offline, दोनी market में मिलता है और Samsung का M series one of the best selling series है all over India या फिर आप लोग all over world यहाँ पर बोल सकते हैं बाहर के अकंटर में तो ज्यादा A series चलता है लेकिन इंडिया में बहुत ज्यादे हैं पर M series चलता है तो आप लोगों का क्या opinion है Samsung Galaxy M42 के बारे में आप लोगों मुझे क्योंट सकते हैं बताइए 5G smartphone आना Samsung के smartphone में उम्मिद करते हैं कि लगबग 20,000 के आसपास इस phone की pricing होगा Diamond City 720 SOC है तो definitely काफी powerful SOC है अब देखना इंट्रेस्टिंग रहेगा जब भी आएगा जो भी update आएगा मैं आप लोगों को चैनल में update देता रहूँगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी किलिकर दीजेगा थैंक्यू सो मच